तो भाई साहब, ये वीडियो आपको बताने वाला हूँ, हमारी गेम के अंदर एक नया सिस्टम आया हुआ है बी आर रैंकेड रोल करके और सी एस रैंकेड रोल करके। तो ये है क्या और इसका क्या यूज आएगा और इससे आपको क्या क्या रिवॉर्ड मिलने वाला है, तो चलो बिना टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन उससे पहले आप ये काम कर लो जो कि बिल्कुल फ्री में होता है। लेकिन आप लोग से एक रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना और वीडियो को लाइक कर देना और ये वीडियो को शेयर कर दो कोई भी एक प्लेटफॉर्म पे, फेसबुक, व्हाट्सएप, ट्विटर पे। तो ईमानदारी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे कर देना। तो भाई साहब, यहाँ पे जैसे आप अपना प्रोफाइल ओपन करते हो तो यहाँ पे आप लोग को साइड में देखने मिलता है role करके। अब जैसे आप role वाले ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको बी आर रैंकेड और सी एस रैंकेड करके देखने मिलेगा। और इधर आप देखोगे तो यहाँ पे आप लोग को बहुत सारे ये गोल गोल करके अलग अलग कलर में देखने मिल रहा है, रेड, पर्पल, ग्रीन करके। और साइड में अगर आप देखोगे तो आप लोग को यहाँ पे रशर, फिर राइफलर और स्नाइपर, सपोर्ट और बॉम्बर। और ये भाई चीज है क्या, अब यही चीज आप लोग को सी एस रैंकेड के अंदर भी देखने मिल रहा है। और यहाँ पे आप लोग को अलग अलग जो बी आर रैंकेड के अंदर देखने मिल रहा था वो सी एस रैंकेड के अंदर भी देखने मिल रहा है, जैसे रशर है, राइफलर है और स्नाइपर है, सपोर्टर है और यहाँ पे आप लोग को बॉम्बर देखने मिल रहा है। तो ये जो पांच ऑप्शन है, ये पांच ऑप्शन के ऊपर अगर आप ध्यान दोगे तो आप लोग को level one, level two, level one, मतलब ये अलग अलग भाई लेवल ये अपग्रेड होगा। तो अभी अगर आप मेरा बी आर में देखो सब कुछ लेवल वन का है, और अगर आप मेरा सी एस रैंकेड में अभी देखोगे तो लेवल टू पे मैं राइफलर में पहुंचा हूं। तो ये लेवल अप होगा कैसे और यहाँ पे लेवल अप करने से क्या बेनिफिट है, क्या कुछ रिवॉर्ड मिलेगा, वो भी आपको अभी समझ में आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे आप लोग ना देखो ये एक ऑप्शन भी दिया हुआ है शेयर करने का, अगर इस पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे देखो बताएगा शेयर करने पे कि भाई यहाँ पे आप लोग सीजन 24 जो सी एस रैंकेड है उसके अंदर आप भाई क्या थे, रशर 10% थे, सपोर्ट ज्यादा करते थे अपने टीममेट को, और भाई यहाँ पे 62% राइफलर थे। मतलब ओवरऑल आप लोग को अभी मैं समझा देता हूँ इसका role है क्या, जो कि role से ही आप लोग को समझ में आया ये इवेंट ही role नाम से, जो कि ये एक role अदा करेगा आप लोग को भाई अपने प्रोफाइल में। अभी देखो आप जो भी गेम खेलते हो, अगर आप बी आर रैंकेड खेलोगे और बी आर रैंकेड खेलने पे आप लोग का यहाँ पे होगा क्या, अगर आप लोग देखो ये रशर का मतलब क्या है मालूम, रशर का यहाँ पे मतलब है अगर आप शॉटगन या एसएमजी गन यूज करते हो, शॉटगन एसएमजी गन अगर आप यूज करोगे तो यहाँ पे आप लोग को रशर नाम का जो ये टैग है, ये टैग आप लोग को बढ़ता जाएगा। मतलब अगर आप लोग रश करके मारोगे तो ये आप लोग देखो शॉर्ट रेंज गन है ये एसएमजी और शॉर्ट गन ये शॉर्ट रेंज गन है, अगर आप ये यूज करोगे तो आप लोग को रशर माना जाएगा। और रशर का देखो परसेंट देखो 61%। अब देखो मैं वीडियो बनाने के लिए यहाँ पे नॉर्मली बी आर रैंकेड के अंदर उतर के फटाक से रश कर रहा था, इसके लिए मेरा रशर यहाँ पे 61% हो गया। अगर यहाँ पे अगर सी एस रैंकेड के अंदर देखोगे तो मेरा यहाँ पे राइफलर यहाँ पे हो गया 62%।
अब यहाँ पे आप लोग को नीचे देखने भी मिलेगा एलिमिनेशन विथ राइफल, मैंने राइफल के साथ, अब आप लोग बोलोगे यार राइफलर है क्या, तो राइफल देखो एक एक सिंपल चीज आप लोग को बता देता हूँ। अब देखो यहाँ पे ये जो रशर है ना, रशर के बारे में आप लोग को समझा देता हूँ, फिर राइफलर और स्नाइपर और यहाँ पे सपोर्ट और बॉम्बर, जिससे आप लोग को क्लियर हो जाए। रशर नाम का जो चीज है वो भाई शॉटगन और एसएमजी गन से अगर आप किल करोगे तो ये रशर में काउंट होगा। और अगर आप यहाँ पे राइफल और मार्क्समैन राइफल, जैसे कि यहाँ पे हमारा मार्क्समैन के अंदर आप लोग को दिखाई देता हूँ, एसवीडी आता है, एसकेएस आता है, ये सब आता है। देखो अगर आप यहाँ पे आर्मरी में आओगे तो ये राइफल में आपको M four one, A K forty seven, ये सब जितनी भी गन है ये सब गन आप लोग को देखने मिलता है, ठीक है। और अगर आप मार्क्समैन राइफल में आओगे तो मार्क्समैन के अंदर आप लोग को, और हाँ भाई साहब अगर आपने मेरा व्हाट्सअप चैनल नहीं देखा है तो आपको बता दूं व्हाट्सअप चैनल पे मैं आपको free fire की अपकमिंग न्यूज अपडेट इवेंट के बारे में एक दो हफ्ते पहले ही बता देता हूं। लिंक मैंने कमेंट डिस्क्रिप्शन में दिया है, एक बार आप चेकआउट कर लो। आपको मैं गारंटी देता हूं एक बार आप चेकआउट करोगे तो आप फॉलो करके आओगे, मुझे बोलने की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आपका भाई अपडेट ही ऐसा देता है व्हाट्सएप पे। तो एक बार जाओ, कमेंट डिस्क्रिप्शन मैंने व्हाट्सएप का लिंक दिया, उस पर क्लिक करके एक बार चेकआउट जरूर से कर लेना। एस के एस देखने मिलेगा, S V D, wood picker, A C अस्सी, ये सब आप लोग को देखने मिलेगा। तो यहाँ पे आप लोग को बता रहा है कि अगर आप लोग यहाँ पे जो हमारा राइफलर है इसके अंदर आप राइफल मार्क्समैन राइफल यूज करते हो, आप लोग को काउंट करेगा यहाँ पे राइफलर में। तो राइफलर का देखो यहाँ पे मैंने तेरह किल किया राइफल से, जो कि यहाँ पे हेडशॉट एलिमिनेशन भी बता रहा है कि मैंने राइफल से तीन हेडशॉट मारा। देखो ज्यादा हेडशॉट नहीं मारता हूँ। और इसी तरीके से यहाँ पे बताएगा आपने कौन सी गन से सबसे ज्यादा मारा है, तो मैंने मोस्ट ऑफ द किल किया एलिमिनेशन, वो है पराफेल। तो पराफेल गन यहाँ पे आप लोग को दिखा रहा है कि पराफेल से मैंने ज्यादा किया है। अगर आप बी आर रैंकेड पे देखोगे तो बी आर रैंकेड के अंदर भी बता रहा है क्लोज रेंज एलिमिनेशन, पांच एलिमिनेशन किया, और जो सबसे ज्यादा एलिमिनेशन किया वो मैंने भाई बाइजॉन एसएमजी गन से मैंने किया। तो इसी तरीके से आप लोग को भाई यहाँ पे भी दिखा देगा। अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा राइफलर पे बी आर रैंकेड में, तो यहाँ पे बता रहा है एलिमिनेशन विथ राइफल, तो यहाँ पे मैंने चार किल किया था राइफल से। और भाई यहाँ पे सबसे ज्यादा जो किल किया था वो मैंने भाई एम फोर्टीन से किया था, यहाँ पे तीन लेवल वाली एम चौदह तीन लेवल से मैंने यहाँ पे किल किया था सबसे ज्यादा, ठीक है। तो हेडशॉट एक भी नहीं पड़ा था, इसके लिए जीरो है। और यहाँ पे अगर आप सपोर्ट पे क्लिक करके देखोगे तो सपोर्ट में आपको बता रहा है कि भाई एनिमी स्कैन, मैंने यहाँ पे कितना स्कैन किया और कितना हील किया। तो मैंने बी आर रैंकेड के अंदर हील नहीं किया था और ना तो मैंने कोई एनिमी स्कैन किया। अभी यहाँ पे आप लोग देखो, यहाँ पे बीच में बात मेरी कट गई, तो आप लोग को मैंने बता दिया ये रशर क्या है, शॉटगन एसएमजी गन होता है, यहाँ पे आप लोग देख लो। और इसी के बाद राइफलर क्या है बता दिया। अब यहाँ पे हम स्नाइपर के बारे में बात करेंगे। स्नाइपर होता है भाई हमारा स्नाइपर राइफल। अब स्नाइपर राइफल के अंदर कौन सी कौन सी गन आती है, देखो मैं थोड़ा डिटेल में समझा रहा हूँ, वीडियो थोड़ी लंबी बन सकती है या बन भी गई होगी क्योंकि भाई मैं अभी तो वीडियो रेडी कर रहा हूँ। तो देखो यहाँ पे आप वेपन में स्नाइपर पे आओगे तो जितनी भी ये गन है, A W M, Kar ninety eight, M eight two B, M two four, hill sniper, V S K ninety फोर, ये सब जो गन है ना, ये सब गन आप लोग को काउंट में आएगा हमारे भाई स्नाइपर वाले के अंदर। देखो जो हमारा ये स्नाइपर है role के अंदर जो स्नाइपर दिख रहा है, ये स्नाइपर में काउंट करेगा, ठीक है। तो आप लोग समझ गए स्नाइपर वाला क्या क्या गन का आएगा, मतलब ये जितनी भी चीजें ये किल करने पे। अब यहाँ पे सपोर्ट में क्या आएगा, अब सपोर्ट में बता रहा है कि आप कोई कैरेक्टर यूज करते हो, जैसे क्लू हो गया, दिमित्री हो गया, होमर, थीवा। तो भाई मैंने ना तो क्लू इस्तेमाल किया, ना दिमित्री इस्तेमाल किया, ना होमर, ना थीवा। तो अगर आप लोग अब देखो ये जो सब कैरेक्टर है ना, जैसे क्लू, दिमित्री, होमर, थीवा, अब ये चारों कैरेक्टर क्या काम में आता है मालूम आपको? तो पर्सनल काम करता है आपके लिए, लेकिन ये सपोर्ट करता है हमारे टीममेट को, तो इसके लिए इसका नाम रखा गया है सपोर्ट। समझ में आया? तो यहाँ पे आप लोग को बताएगा कि भाई कि आपने यार क्लू, दिमित्री, होमर, थीवा अगर चारों में से कोई कैरेक्टर इस्तेमाल किया है और कितने ज्यादा इस्तेमाल किया, उससे कितने लोग को हेल्प मिला है, तो यहाँ पे आप लोग को बताएगा एनिमी स्कैन। अब एनिमी स्कैन तो भाई ज्यादातर किसमें होगा, एनिमी स्कैन तो दिमित्री नहीं कर सकता, होमर भी नहीं कर सकता, ना थीवा कर सकता है, क्लू करेगा। क्लू के लिए ये स्पेशली दिया हुआ है एनिमी स्कैन का। और टोटल हीलिंग, अब टोटल हीलिंग के अंदर आप लोग भाई ना तो क्लू हील करता है, दिमित्री हील करता है, तो ये होमर का भी कुछ काम में नहीं है, होमर का भी कुछ काम में है, लेकिन यहाँ पे थीवा आपको हील करेगा, ठीक है। तो थीवा और ये जो हमारा दिमित्री ये हील करेगा, तो ये सपोर्ट में आ जाएगा कि भाई आप कैरेक्टर के थ्रू आपने यहाँ पे हील किया। और अब ये आप पूछोगे मेडकिट ये सब का यूज होगा क्या? नहीं भाई, मेडकिट ये सब का यूज नहीं है। और इसी के साथ अगर आप देखोगे लास्ट वाला बॉम्बर, अब बॉम्बर के अंदर देखो यहाँ पे दो चीज ऐड किया है। एक तो एक कैरेक्टर आप भाई यूज करते हो एल्वेरो और ए वन टू फोर। अभी आप बोलोगे एल्वेरो और ए वन टू फोर का क्या स्किल है, तो भाई आप लोग को एल्वेरो के बारे में तो पता ही है। अगर आप लोग को इसके बारे में नहीं पता है वन टू फोर के बारे में, वन टू फोर बोल रहा हूँ यार, ए वन टू फोर, तो यहाँ पे देख लो ए वन टू फोर ये रहा। तो ए वन टू फोर करता क्या मालूम, एक ना भाई अनलीज करता है आठ मीटर के अंदर ना जितने भी प्लेयर रहेंगे उनको इलेक्ट्रोमैग्नेटिक की एक वेव, देखो एक बॉम्ब जैसा फेंक के फेंकता है ये, जैसे इसकी एक्टिव स्किल आप ऑन करते हो, और भाई वो सामने वाले एनिमी की जितनी भी यहाँ पे पैसिव या एक्टिव स्किल है उनको डिसेबल कर देता है और उनको डैमेज भी देता है। डैमेज देता है पच्चीस का डैमेज, जितने भी प्लेयर अगर है आठ मीटर के अंदर उनको भाई डैमेज दे देगा पच्चीस पच्चीस का। और ये भाई लास्ट करेगा बीस सेकंड के लिए, बीस सेकंड के लिए उनका एक्टिव स्किल बंद रहेगा और जो कूल डाउन टाइम है और वो सेवेंटी फाइव परसेंट है। एल्वेरो को बताइए आप लोग को एल्वेरो का क्या है, मुझे बताने की जरूरत नहीं है, लेकिन तो भी बता ही देता हूँ। ये एल्वेरो जो कैरेक्टर है इसका जो वेपन डैमेज है वो बीस परसेंट का है, मतलब आप जो ग्रेनेड यूज करते हो ना उसका भाई डैमेज बीस परसेंट एक्स्ट्रा देगा। और मतलब ये वाला मैंने अनलॉक नहीं किया है वरना इसके बारे में बता देता। और जो इसका भाई रेंज है उसका भाई रेंज डैमेज रेंज ग्रेनेड आप फेंकते हो उसका दस परसेंट रेंज बढ़ा देगा। अगर आपने ये वाला एल्वेरो ओपन करके रखा है तो भाई ग्रेनेड जो है वो एक सेकंड कम लेगा कुक होने में, जो हम लोग जो डिनोट करते हैं ना, डिनोटिंग या आप बोलते हो कुकिंग, तो वो एक सेकंड कम लेता है। और आप लोग को तीन ग्रेनेड, एक ग्रेनेड के अंदर तीन ग्रेनेड निकालता है। और भाई ओरिजिनल ग्रेनेड के अलावा जो दो ग्रेनेड और निकलते हैं उसके अंदर आपको 20-20 परसेंट का डैमेज एक्स्ट्रा देता है। तो काफी अच्छा है ये एल्वेरो। अभी आप बोलोगे यार आपने तो ये सब चीजें बता दिया भाई, यहाँ पे बॉम्बर क्या होता है, सपोर्ट क्या होता है, स्नाइपर, राइफलर और रशर, ये तो आपने बता दिया, लेकिन भाई इसका काम क्या है? अब इसका काम क्या है वो यहाँ पे आपको क्लियर कर देता हूँ। इसका काम है भाई आप बी आर या सी एस जो भी खेलते हो, और होता क्या है मोस्टली, देखो मैं ज्यादा घुमाऊंगा फिराऊंगा नहीं, नहीं तो आप लोग बोलोगे यार टाइम पास कर रहा हूं मैं, टाइम पास नहीं करूंगा। देखो मोस्टली होता क्या है, हम ना कभी भी अकेले खेलने का मूड बनाते हैं या कोई फ्रेंड नहीं रहता है, ऑफलाइन रहता है, और हम किसी एक ग्रुप में जाते हैं वो मोस्टली बंदा लेता नहीं है। अगर आप लोग ना ये लेवल जो है ये लेवल इंक्रीज करोगे, ज्यादा लेवल रहेगा। जैसे कि अब स्क्वाड के अंदर भाई बॉम्बर की बहुत जरूरत होती है, अगर जिसको बॉम्बिंग अच्छे से करने आती है तो भाई वो बंदे को लेके खेलता है। तो अगर आप बॉम्बिंग में बॉम्बर में अगर आप लेवल अब ज्यादा कर लेते हो, जैसे 20 25 या 40 उलीस लेवल कर लेते हो, अब मुझे ये भी क्लियर नहीं है कितना लेवल जाएगा ये, और ये जो पॉइंट है 24 पॉइंट, 24 पॉइंट पे लेवल अप होगा, ठीक है। और इस तरीके से लेवल 2 अभी देखता हूँ, यहाँ पे लेवल 2 में देखो 54 पॉइंट बढ़ गया। पहला लेवल जो है चौबीस ले-, चौबीस पॉइंट पे लेवल बढ़ता है, और सेकंड लेवल जो है वो कंप्लीट होगा 54 पे, और तीसरे के बारे में मुझे पता नहीं है, लेकिन आप खेलते रहोगे वो यहाँ पे दिखाते रहेगा कितने कितने पॉइंट पे लेवल अप होगा। तो इसी तरीके से जितना आप ज्यादा लेवल अप करोगे उतना ज्यादा आप लोग को पॉइंट बनेगा। अब जितना ज्यादा पॉइंट बनेगा, तो जैसे कि अभी मेरा ये भाई ज्यादा पॉइंट ये, अब मैं अगर चाहता हूँ सी एस रैंक का ये जो मेरा लेवल है वो डिस्प्ले हो और यहाँ पे सबको दिखे, तो मैं करूंगा कि अपने प्रोफाइल पे आऊंगा, मतलब प्रोफाइल पे आने के बाद यहाँ पे देखो, यहाँ पे आप लोग को देखने मिल रहा है ये, ये राइफल करके, तो यहाँ पे राइफल करके यहाँ पे आप लोग को देखने मिल जाएगा और मुझे भी देखने मिल जाएगा। तो इससे क्या होगा मालूम, अगर कोई प्लेयर ने आपकी प्रोफाइल ओपन किया तो भाई देखेगा अरे यार ये तो बंदा राइफल अच्छी चलाता है, इतना ज्यादा लेवल है, मतलब भाई इसको लेके खेलना चाहिए। अगर बॉम्बर है वो, और बॉम्बर में अगर आपका 30-40 लेवल है तो बोलेगा यार ये 30-40 लेवल का भाई बॉम्बर है, इसको तो लेके खेलना चाहिए। समझ रहे हो, आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। मतलब जो प्लेयर आप लोग को भगा देते थे, आप लोग को ग्रुप में नहीं रखते थे, अगर आप खेलते भी अच्छा हो तो उनको कैसे बताओगे भाई मैं अच्छा खेलता हूं। तो खेलने का जो आप लोग का जो role है वो role आप लोग का ये दिखाएगा। अब देखो अगर मैं रैंडमली यहाँ पे जाता हूं, अभी आप लोग को मैं बता देता हूं। अब देखो यहाँ पे मैं अगर आता हूं और सबसे पहले मैं आप लोग को दिखा देता हूं यहाँ पे बी आर रैंकेड के अंदर। अब देखो बी आर रैंकेड के अंदर अभी ये बंदे को मैं देखूंगा तो यहाँ पे देखो ये राइफल का भी एक ही लेवल है और रशर भाई यहाँ पे भी दो ही लेवल तक पहुंचा ये बंदा। मेरे ख्याल से इसने अभी सेलेक्ट नहीं किया, ये कोई और गन यूज कर रहा है, लेकिन राइफलर को इसने स्टार्ट में रख दिया है क्योंकि अभी नया नया आया है, अभी लोगों को इतना अच्छे से समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अगर यहाँ पे देखेंगे हम कुछ प्लेयर्स को तो यहाँ पे इसने भी नहीं रखा है। तो बहुत सारे प्लेयर्स अभी अननोन है ये चीज के बारे में कि उनको भाई यूज कैसे करना है, समझ में नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे देखो इसने भी दो लेवल पे रखा है। ये लेवल अप भाई बहुत फास्ट होता है, जितना फास्ट आप लेवल अप करोगे उतना ज्यादा आप यहाँ पे प्रोफाइल पे इसको रख सकते हो, जिससे आप लोग भाई अट्रैक्ट कर सकते हो अननोन प्लेयर्स को, और भाई वो आपको लेके खेलने पे मजबूर हो जाए। देखो अब जो जिनकी स्क्वाड है उनको तो भाई कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन भाई जरूरी नहीं है आपकी स्क्वाड हर टाइम अवेलेबल ही रहे। अब यहाँ पे देखो ये राइफलर बंदा मुझे मिला, इसका 5 लेवल हो गया है। तो ये भाई अगर आप लेवल ना इंक्रीज करते जाओगे तो ये आप अपने प्रोफाइल पे आप लोग को दिखते जाएगा, अरे भाई यहाँ पे 5 लेवल हो गया, 6 लेवल हो, जो गन आप सबसे ज्यादा यूज कर रहे हो वो आप लोग को यहाँ पे खुद ही बता देगा। आप लोग को बस एक बार करना क्या, अब इसको लगाना कैसे है।
अब जैसे कि देखो, अब मैं role में आता हूँ या अपने प्रोफ़ाइल के role पे आऊँगा और role पे आने के बाद अब सी एस रैंक के अंदर मेरा लगा है राइफलर। अब यहाँ पे देखो राइफल लगा है और मुझे यहाँ पे लगाना है बॉम्बर, मेरा बॉम्बर ज्यादा है और मैं डिस्प्ले करना चाहता हूँ मेरा बॉम्बर मेरे को डिस्प्ले हो और सबको डिस्प्ले हो, तो यहाँ पे डिस्प्ले पे क्लिक करूंगा और यहाँ पे आप लोग अगर मेरे प्रोफाइल पे आप जाओगे देखो तो यहाँ पे देखो अब बॉम्बर का एक लेवल दिखा रहा है, तो ठीक है। अब यहाँ पे बहुत सारे प्लेयर करेंगे क्या कि भाई अब चेकआउट करने के लिए एक बार भाई चेक करेंगे, डिस्प्ले कर दिए, अब ये पड़ा है, अब भले से इसका राइफलर आप ज्यादा यूज नहीं करते हो और ये दो लेवल पे पड़ा है और आप भाई रशर हो और रशर का लेवल हो चुका है तीस चालीस लेवल, लेकिन लगाना चाहिए आप लोग को रशर, आपने लगा के रखा है राइफलर। तो इसी के लिए बोल रहा हूं कि आप चेकआउट करते रहो, जो लेवल ज्यादा रहेगा उसको आप डिस्प्ले करो। बीआर के अंदर भी चेक करते रहो और सीएस के अंदर भी ये चेक करते रहोगे तो यहाँ पे डायरेक्टली आप लोग के गैलरी मतलब गैलरी में आप आओगे या प्रोफाइल पे आओगे तो बीआर रैंकेड के अंदर भी लग जाएगा। अभी बीआर रैंकेड के अंदर मैंने नहीं लगाया है तो बीआर रैंकेड के अंदर मैं लगा के आपको दिखा देता हूँ। अब मैं अगर यहाँ पे लगाता हूँ अपना यहाँ पे सपोर्टर करके, अब सपोर्टर पे यहाँ पे डिस्प्ले करता हूँ तो अभी मेरे यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे सीएस रैंकेड के अंदर तो राइफलर हूं मैं, अब बीआर रैंकेड के अंदर देखो यहाँ पे सपोर्टर हो गया हूं। तो इस तरीके से यहाँ पे शो करता रहेगा। आप जो भी चीज डिस्प्ले करवाओगे वो डिस्प्ले होगा यहाँ पे। अब ये जो मेथड है, ये मेथड आप लोग भाई कोई प्लेयर को अगर लेना चाहते हो, अब जैसे रैंडमली अगर मैं यहाँ पे स्क्वाड बनाता हूं और यहाँ पे वर्ल्ड में से बुलाता हूं, अब वर्ल्ड में से जिसको भी मैं बुलाऊंगा रिक्रूट करूंगा तो भाई इससे मुझे यहाँ पे एनालाइज होगा। देखो अभी ये सीजन में तो इतना नहीं पता चलेगा, लेकिन आने वाले नेक्स्ट सीजन में या भाई आप बोल सकते हो ये भाई दस पंद्रह दिन के बाद अच्छा खासा लोगों को समझ में आ जाएगा। और अगर मैं चेकआउट करूंगा किसी बंदे को कि भाई इसका है क्या, देखो सीएस रैंक में देखो ये रशर ने एक लेवल का है, तो भाई इसको मैं निकालना चाहूंगा तो इसको निकाल दूंगा, भाई अच्छा खेल रहा नहीं तो इसको लेके मतलब नहीं है। तो यहाँ पे भाई इससे ये पता चलेगा कि भाई आपका स्किल क्या है, आप कौन सा भाई ज्यादा गन लेके खेलते हो, आप रशर हो, बॉम्बर हो, आप राइफलर हो या स्नाइपर हो। देखो एक मार्केट के अंदर दो लोग को ज्यादा यहाँ पे डिमांड है, आप लोग को पता ही होगा दो लोग किसकी ज्यादा डिमांड है। एक तो सबसे ज्यादा डिमांड है यहाँ पे भाई बॉम्बर की, जिसको बॉम्बिंग करने आता है उनकी डिमांड है, और एक ज्यादा सबसे ज्यादा डिमांड है वो है स्नाइपर। तो अगर आप स्नाइपिंग अच्छी करते हो तो आप ज्यादा से ज्यादा किल करो स्नाइपिंग से, मतलब स्नाइपर गन से, और ये लेवल अप करो। और जब आप अच्छा खासा लेवल अप कर लोगे ना तो भाई आपके पीछे बंदे दीवाने हो जाएंगे। सीरियसली बोल रहा हूं, अगर यहाँ पे आप लोग को यकीन नहीं आ रहा है तो आप लेवल अप फटाफट करो और ये डिस्प्ले करो। जो भी ग्रुप में जाओगे आप लोग को बंदे लेके खेलेंगे। देखो मार्केट में सबसे ज्यादा डिमांड है स्नाइपर है नंबर वन पे, नंबर टू पे डिमांड है बॉम्बर का। अगर बॉम्बिंग अच्छा करते हो तो भाई आपको लिया जाएगा, और नंबर थ्री पे रशर। ये तीन लोग का बहुत ज्यादा डिमांड है, और उसके बाद राइफल है, सपोर्ट है, ये सब की इतनी डिमांड नहीं है। लेकिन नंबर वन स्नाइपिंग की बहुत ज्यादा डिमांड है, क्योंकि भाई यहाँ पे स्नाइपिंग जो करता है भाई उनका स्क्वाड बार बार जीतेगा, ये तो भाई कंफर्म होता है। तो इससे आप लोग अपना यहाँ पे रोला बना सकते हो role के थ्रू कि मेरा गेम प्ले भाई स्नाइपर में बहुत अच्छा है। और ये ऐसा नहीं है कि एक सीजन में, एक ही सीजन में आपने मेहनत किया और अगले सीजन चुपचाप बैठ जाओ, नहीं, आपको हर सीजन खेलना पड़ेगा। बी आर रैंकेड अगर आप ज्यादा खेलते हो तो बी आर रैंकेड में अगले सीजन में फिर से आपको मेहनत करना पड़ेगा और फिर से आप लोग को ये अपना बढ़ाना पड़ेगा, कील है ये एनिमेशन। अगर हम बात करते हैं कि अगर हम दूसरे के प्रोफाइल पे जाते हैं तो क्या सिर्फ उतना ही दिखाएगा? अगर हम उसके अंदर जाते हैं और देखते हैं कितना किल किया है गन उनसे, तो क्या वो दिखाएगा? तो यहाँ पे आप लोग को मैं फिर से एक बार दिखा देता हूँ। तो हम आ जाते हैं वापस से अपने इधर और यहाँ पे हम सीएस के अंदर चेकआउट करते हैं, ठीक है। सीएस के अंदर मैं अगर चेकआउट करूँ तो यहाँ पे देखते हैं ये बंदे ने यहाँ पे इसने लगाया है, तो चलो कोई और बंदे को हम पकड़ लेते हैं और शायद से इसने लगाया हो। और इसी के साथ देखो अब राइफल, अब इसके अंदर जो चीजें ना वो नहीं दिखाएगा कि भाई ये बंदे ने भाई राइफल से कितना किल किया, कौन सी गन ज्यादा इस्तेमाल करता है, ये अभी चीज ज्यादा एनहेंस नहीं हुई। आने वाले टाइम पे ये ज्यादा एनहेंस हो जाएगी और जिससे भाई हमको और अच्छे से डिटेल में पता चलेगा कि भाई बंदा कौन सी गन यूज करता है। अभी आप पूछोगे कि भाई इसके अंदर हमको और क्या फायदा मिलने वाला है, तो भाई इसके अंदर जो फायदा है बस यही फायदा है कि आप लोग अपने आप को भाई बता सकते हो कि भाई मैं बॉम्बर हूँ, सपोर्टर हूँ, स्नाइपर हूँ या राइफल हूँ या रशर हूँ, जिससे आप कोई भी अच्छे ग्रुप में जा सकते हो और आपको भाई लेके खेला जा सकता है। आप लोग दूसरे भाई प्लेयर जो आते हैं रैंडम जो बोलते हैं भाई आजा कस्टम लड़ ले ये वो, उनको भी आप चेकआउट कर सकते हो भाई उनका गेम प्ले। जरूरी नहीं है प्रोफाइल में जाओ, अब आप लोग को प्रोफाइल के अंदर जाके डिटेल में देखने की जरूरत नहीं है कि भाई यहाँ पे इसने बी आर रैंकेड के अंदर कितना खेला, सी एस रैंक में कितना खेला, हेडशॉट कितना है, वो सब देखने की जरूरत नहीं है। आप लोगों को खुद ही समझ में आ जाएगा लेवल से कि भाई इतने ये बंदे का ये चीज में इतना ही लेवल है तो भाई ये भाई क्या ही खेल लेगा। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग को डिटेल में समझ में आ गया जो हमारा ये role वाला सिस्टम है, ये role वाला सिस्टम क्या काम में आने वाला है। तो अगर कुछ भी डाउट है role को लेके तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट जरूर से करना, आपको उसके रिलेटेड मैं रिप्लाई दूंगा या वीडियो बना दूंगा, तो भाई इतना काम कर लेना। और हाँ, ये वीडियो को फेसबुक, व्हाट्सएप या जो भी आप ग्रुप में अवेलेबल हो, व्हाट्सएप पे या कहीं पे भी, वो वो ग्रुप में यार ये वीडियो की लिंक शेयर कर दो यार, दिल से अच्छा लगेगा। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए आप अपने फैमिली का ख्याल रखें। Thank you, bye bye.